हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। कल के लेसन में हम लोगों ने सीखा था small caps and all caps. आज के लेसन में हम लोग सीखने जा रहे हैं Hidden Effect. समझ लो ये जो सेंटेंस है ना, ये सेंटेंस आपके लिए खास है, तो मैं इसका कलर चेंज कर देता हूँ। ओके दोस्तों, पैराग्राफ को रेड करने के बाद ये पैराग्राफ जो है ना, ये मैं क्या करूँगा, हाइड करूँगा। ये हाइड करने के बाद जिसको ये अनहाइड करने की टेक्निक मालूम है वही ये क्या कर सकता है, सेंटेंस को विजिबल कर सकता है या फिर देख सकता है। ओके, तो उसकी मेथड आज हम लोग सीखने जा रहे हैं। ओके, मैं भी क्या करूँगा, वापस जाऊँगा फॉन्ट में। फॉन्ट में जाने के बाद देखो हिडन करूँगा, हिडन करके ओके करूँगा। चलो ये डॉक्यूमेंट में समझ लो सेव कर दिया मैंने, यहाँ पे मैंने सेव किया यहाँ पे। दोस्तों फिर मैं इसको क्लोज कर दूंगा। दोस्तों अभी जो डेस्कटॉप पे फाइल सेव हुई है ना, वो अभी हम लोग ओपन करेंगे। दोस्तों फाइल ओपन होने के बाद देखो यहाँ पे हमको दिख रहा है कुछ, वो पैराग्राफ जा चुका है, लेकिन वो हिडन लाइन मुझे देखना है, तो मैं क्या करूँगा, देख रहे हैं यहाँ पे शो एंड हाइड का बटन है, शो एंड हाइड का बटन है, इसके ऊपर क्लिक करूँगा। देखो ये दिख रहा है, देखो जब शो एंड हाइड क्लिक होता है ना, आप करते हो चालू रहता है। देखो यहाँ पे एक अलग से डार्क हो गया है, दिख रहा है, मतलब ये बटन ऑन है। और देखो यहाँ पे भी दिख रहा है आपको, ये सब दिख रहा है आपको, यह है ना शो एंड हिडन का मार्क आया, इसका मतलब क्या किया है, शो एंड हाइड का बटन चालू है। ओके, वापिस मैं हाइड करूँगा, क्लिक करूँगा, देखो निकल गया। अगर आपको ये नॉर्मली रखना है, मतलब वो निकाल देना है आपको, कुछ भी आपको मतलब हिडन रखना नहीं है, तो वापस क्या करो, शो एंड हाइड के ऊपर क्लिक करो, फिर जाओ ये लाइन को सिलेक्शन करो और क्या करो, फॉन्ट में जाओ और क्या करो, हिडन ये निकाल दो, ओके कर दो, that's it, हो गया। अभी शो एंड हाइड बटन बंद कर दो, देखो हो गया। अभी मैं इसको सेव करता हूँ, कंट्रोल एस करके क्लोज कर देता हूँ। दोस्तों अभी जो डेस्कटॉप पे फाइल सेव हुई है ना, वो अभी हम लोग ओपन करेंगे। दोस्तों फाइल ओपन होने के बाद देखो यहाँ पे हमको दिख रहा है कुछ, देखो ये लाइन यहाँ पे है, हिडन तो हुई नहीं है। तो दोस्तों समझ में आया। तो दोस्तों आज के लेसन में बस इतना ही, मिलते हैं अगले लेसन में। Thank you.